कि नुश्का साथियों सीटीपी पांच का पंच में आपका एक बड़ी फिर से स्वागत है मैं आपके लाम ने फिर से लेके प्रस्तुत हूं पांच शांदार कुश्चन और उनसे भी शांदार उनकी चाहिए आज की प्रश्णों को देखते हैं तो पहला प्रश्ण आपके सामने एरिक्सन बिलीव थेट हैल्दी डेविलप्ट रेस्टर एरिक्सन का मानना था कि स्वस्त विकास निम्नोपर निर्भर करता है तो यहां पर हम बात करें एरिक्सन के उपर बात की जा रही है तो जब हम Erickson को देखते हैं, तो Erickson हमारे पास क्या देखते हैं हमें, Erickson हमें देखने को मिलता है कि यह psychosocial development की बात करते हैं, Erickson का conceded theory है, वो है psychosocial development. Erickson मनो सामाजिक विकास की बात करते हैं, और मनोसामाजिक विकास में इन्होंने life crisis की बात करे थी इन्होंने जीवन संकट की बात करे थी जो इनका आधार था एरिक्सन का वो था life crisis जब एक व्यक्ति एक बालक इन life crisis से उबरता है तो उससे फिर इन्होंने बताया कि आठ चरणों में हमारा साइको सोशल डेवलप्मेंट होता है एट phases में, एट stages में हमारे पास हमारा मनो सामाजिक विकास होता है तो ये किस सरह के conflict होते हैं, life conflict किस से होते हैं, क्या ये masculine feminine है, क्या ये पुरुष और इस्तरी के बताया इन्होंने, नहीं क्या elektra complex ये ओडिपस complex बताया, इलेक्टरा मनो गरंथी ये ये इडिपस मनो गरंथी बताई नहीं, ये दोनों गरंथियां किस ने बताई हैं तो ये दोनों बताई हैं फ्रायड ने यह fried के हमारे fixation है यह हमारा fried का fixation है fried का स्थरी करण है जो की हमें दो विकार देखने को मिलता है और यह स्थरी और पुरुस के विकार हैं जैसे हम elektra की बात करें तो elektra complex हमें girls में लड़कियों में देखने को मिलता है और odipus complex की बात करें तो ओडिपस complex, ओडिपस हमें मनोगरन्ती, boys में देखने को मिलती है, लड़कों में देखने को मिलती है, ये fried, तो इन्होंने किसकी बात करी, इन्होंने बात करी syntonic और dysyntonic tendencies की समसुरित और विसमसुरित प्रविर्तियों के बीच के संघर्ष का, ये हमारे पास यहाँ answer हमें देखने को मिलता, अब syntonism क्या है या dysyntonism क्या है, तो syntonic का मतलब होता है कि जब हम किसी के समान, अपने विचारिय भाव रखते हैं, इसे हम syntonism कहते हैं, और dysyntonim, यानि हम जिव किसी से अलग रखते हैं, तो जीवन संकट क्या होता है, तो जीवन संकट यहाँ पर ये बताते हैं कि एक व्यक्ति के अपना व्यक्तित होगा और एक व्यक्ति के आपास समाज होगा, जब व्यक्ति के अपने व्यक्तित वर समाज के बीच में टकराव होगा, तो इसे वो जीवन संकट का नाम दे देते हैं, यह हमारे पास syntonik यानि व्यक्ति के समान, जो समाज है और dysintonic यानि व्यक्ति से जो विपरीद समाज है इन दोनों के बीच में जैसे कि हम toilet training के बात करते हैं तो toilet training हमें किस रूप में देखने को मिलती है बच्चे को pressure लगता और बच्चा क्या करता उस pressure से बाहर आ जाता है यह हमें देखने को मिलेगा लेकिन बच्चे को क्या करना पड़ेगा समाज के हिसाब से toilet को रोकना पड़ेगा और फिर एक निश्चित जगह जिसे हम toilet कहते हैं वहाँ जाकर toilet करना होगा तो ये हम क्या देखते हैं ये हमें देखने को मिला एक संघर्ष है जिसको बच्चा resolve करने की कोशिश करेगा तो अलग-अलग जगा हमें हर चरण पर अलग-अलग तरह के संघर्ष देखने को मिलते हैं और ये संघर्ष कैसे पूरे होंगे इसको बताने का काम करते हैं तो ये संगर्ष जैसे failed की हमें development में देखने को मिलते है hinter shared इन संगर्षों के ऊपर बात करता है लेकिन इन संगर्षों के माध्यम से पिर इसको resolve करके संगहटों को संकहटों को समाधान करके जब आगे बढ़ते हैं तो फिर हमें देखने को मिलेगा कि संगर्च का समाधान होगा और हमें मनोसामाजिक विकास देखने को मिलेगा साइको सोशल डेवलप्मेंट देखने को मिलेगा चले next question को देखें genes in a human beings are located in मानवो में gene in में स्थेत होता है तो यह हमें सीधे biological basis देखने को मिला है और यह कहां पर देखने को मिलते हैं यह हमारे पास होते हैं हमेशा nucleus में जो हमारा केंद्रक होता है केंद्रक के अंदर हमें क्रोमोजोम्स देखने को मिलेंगे जिसमें हमारे genes located होते हैं जिसमें हमारे genes पाए जाते हैं चले next question को देखते हैं which theory of development also focuses on social interaction in development विकास का कौन सा सिध्धान्त विकास में सामाजिक संबंदों पर भी ध्यान केंद्रित करता है तो सामाजिक संबंदों पर कौन ध्यान केंद्रित करेगा तो अगर हम सामाजिक संबंदों की बात करें social interactions की बात करें interactions इन्होंने संबंद दे दिया हिंदी हम interactions को अंतरक्रिया कह सकते हैं तो सामाजक अंतरक्रिया के उपर जो फोकस करते हैं वह हैं वाइगॉस की यहां पर सोशल इंट्रेक्शन के उपर बात करते हैं प्याजे यहां कोगनीटिव कोगनीशन के उपर बात करते हैं संग्यान के उपर बात करते हैं फ्राइड यहां साइक साइको सेक्शुल डेवलप्मेंट के उपर बात करते हैं, साइको सेक्शुलिटी के उपर बात करते हैं, मनो लेंगिक्ता के उपर बात करते हैं, जिससे और कोलबग यहां पर बात करते हैं, किसके उपर यह बात करते हैं, मौरल रीजनिंग जिससे की बच्चे का डेवलप्म होता है यह बात करते हैं नैतिक तर्कना के ओपर तो यहाँ पर चारों लोग चारों मनोव-ज्यानिक अलग-लग हमें अवधारना देते हैं विकास के लिए संग्यान के प्रयोग के माध्यम से विकास प्याजे का, मनुलेंगिकता के अनुसार विकास फ्राइड का और फिर नैतिक तरकना के अनुसार मॉरल रीजनिंग का और सामाजीक अंतर क्रिया के अनुसार वाइगॉसकी का हमें देखने को मिलता है चलें नेक्स कुछिन को देखें चात्रों को कक्षा में लोहे की धातु के उपियों को सूची बद करने के लिए कहना एक सिक्षक को यह जाचनी में मदद करेगा कि चात्रों में निम्निकित में से कौन सी रचनात्मक शमता है यहाँ पर हमसे रचनात्मक शमता के उपर बात की गई है creative abilities की उपर बात करिए flexibility creative ability है originality creative ability है elaboration नहीं है fluency creative ability है और साथ में divergent thinking अब सारी चिंतन यह हमारे पास चार हमें देखने को मिला जो की हमें creativity के लिए abilities देखने को मिलते है flexibility, originality, fluency and divergent thinking हमारे पास लचीला, पन, मौलिक्त, प्रवाह और अपसारी चंतन यह चारों हमें देखने को मिलते है creativity के लिए अब यह चारों गर creativity के लिए देखने को मिलें तो हम divergent thinking यहाँ पर कोई चीज हम तोड़कर अलग अलग नहीं कर रहें इसलिए divergent thinking यहाँ पर answer नहीं होगा, हमें answer देखना है तो divergent thinking यहाँ पर नहीं होगा उपयोग को सूची बद करना है, यानि हमने उपयोग प्राप्त करना और उसको सूची बद, उसकी लिस्ट बनानी है अब uses को identify करके उसकी सूची बनाना तो यह हमारे पास लचीला पन नहीं होगा क्योंकि कोई option नहीं है नहीं यहां पर list करने के लिए कहा है इसलिए हम नहीं खोज रहोंगे और हम नहीं खोज रहोंगे तो हमें तो यहां क्या देखने को मिलेगा अगर हम अपने brain से सारे के सारे जितने uses हैं उसको reconstruct कर सकते हैं उसको दुबारा ढूंड कर बना सकते हैं तो यह हमें प्रवाह देख करने कि एक जगह से बदल कर दूसरी जगह हो सकता है कि नहीं हो सकता है यह देख रहे हैं कि अगर यह option नहीं तो क्या कोई और option है that is called flexibility that is that have the element of divergent thinking तोड़ कर देखना अलग-अलग देखना कि divergent thinking आती लेकिन यहां पर हम क्या कर रहे हैं लिस्ट कर रहे हैं इसलिए प्रवाह रहेगा यहां पर उत्तर चलिए next question को देखते हैं the law of readiness was formulated by ततपर्ता के सिद्धान्त का प्रतिपादन निमने से किस नहीं किया था ततपर्ता का सिद्धान्त जो की हमारे trial and error experiment था या जिसे famously हम क्या कहते हैं हम कहते हैं catfish cage experiment तो हमारा जो था यहां पर प्रियास और तुटी का प्रियोग था जिसे बिल्ली मचली पिंजरा प्रियोग कहा जाता है इसके माध्यम से हमें तीन law दिये गए primary laws of learning हमारे पास तीन प्राथमिक नियम दिये गए अधिगम के पांच गौन नियम दिये गए अधिगम के फाइव secondary laws of learning दिये गए यह किया था थॉन्डाइग ने यह experiment किया था थॉन्डाइग ने जिसमें बिल्ली जो हमारे पास काली बिल्ली थी उसको बंद कर दिया किसमें पिंजरे के अंदर और बाहर रख दी मचली कि वो बाहर निकल पाती है कि नहीं निकल पाती है तो जो बिल्ली निकली उसके उपर हमारे पास error experiment देखने को मिलता है तो साथियों ये थे आज के 5 प्रश्न उमीद करता हूँ कि आपको बहुत से नए concept सीखने को मिलेंगे और बहुत सारे पुराने concept आपने इसमें revise किये होंगे तो जितने साथी इस वीडियो को देख रहे हैं आप सभी का धन्यवाद अगले क्लास में अगले वीडियो में फिर मुलाकात होती है फिर मिलते हैं साथियों नमस्कार